Good morning students, welcome back again to video lectures. Last वाले वीडियो में हमने चैप्टर टू शुरू किया था, जो कि मैंने वीडियो में ही बोला था कि इस चैप्टर के तीन पार्ट्स होंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने चैप्टर टू पार्ट वन में देखा चैप्टर टू का पहला भाग यानी कि संस्कृत शब्द परिचय, उसमें अकारांत पुल्लिंग शब्द। मैं एक बार ब्रीफ कर देता हूँ आपको। चैप्टर टू है संस्कृत शब्द परिचय। ऑलरेडी आपने फॉर्म फाइव में शब्दों के अलग अलग जो प्रकार देखे, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, सेम चीज़ फॉर्म सिक्स में भी आपको बताई गई है कि संस्कृत में तीन प्रकार के शब्द होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। और जैसे लिंग तीन होते हैं वैसे ही वचन भी तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। यानी कि क्या होगा, कोई एक शब्द आप ले लीजिए, फॉर एग्जाम्पल आप एग्जाम्पल लेते हैं ग ज, तो ग ज अकारांत शब्द है और पुल्लिंग है, तो गजः, गजौ, गजाहा, यानी कि एक हाथी, दो हाथी, अनेक हाथी, ऐसा मीनिंग इसका होगा। इस प्रकार स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग भी हम पढ़ेंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने पुल्लिंग के कई सारे एग्जाम्पल्स देखे जो कि आपके चैप्टर में दिए गए हैं। आज हम चैप्टर टू का पार्ट टू यानी कि आकारांत स्त्रीलिंग देखेंगे। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये जो लाइन नीचे वाली लाइन है, फॉर एग्जांपल ये जो, हाँ, तो ये जो सब एग्जाम्पल्स है वो आकारांत स्त्रीलिंग के हैं। चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहला है शब्द है अध्यापिका। तो जैसा पुल्लिंग में होता था कि अह, औ, आहा लगाने से एक वचन, द्विवचन और बहुवचन बनता था, वैसे ही स्त्रीलिंग में आ, ए, आहा लगाने से पुल्लिंग स्त्रीलिंग का एक वचन, द्विवचन और बहुवचन बनेगा। तो सबसे पहला वर्ड है अध्यापिका। तो अध्यापिका शब्द आप देखिए तो लास्ट में आ की मात्रा है, अध्यापिका, क में आ की मात्रा है। तो जो भी शब्द आ से एंड होता हो उसे आकारांत कहते हैं और स्त्रीलिंग है इसलिए आकारांत स्त्रीलिंग। और आकारांत स्त्रीलिंग का एकवचन, द्विवचन और बहुवचन का जो फॉर्मेशन है वो इस प्रकार है, आ, ए, आहा। यानी कि जो शब्द आप एग्जाम्पल के तौर पर ले रहे हैं वो अगर आकारांत शब्द है तो एक वचन उसका एज इट इज रहेगा। जैसे यहाँ है हमारा एग्जाम्पल अध्यापिका, तो आकारांत स्त्रीलिंग का एक वचन होगा अध्यापिका, उसमें कुछ एडिशन नहीं होगा। फिर द्विवचन अध्यापिके, यानी क्या हुआ कि जो मूल शब्द अध्यापिका था तो का का आ हट गया और ए हो गया, तो अध्यापिके। और बहुवचन जो अध्यापिका शब्द मूल शब्द है उसमें सिर्फ डॉट डॉट यानी कि विसर्ग ऐड होगा, तो अध्यापिकाः। तो पूरा किस प्रकार बनेगा? अध्यापिका, अध्यापिके, अध्यापिकाः। ठीक है, तो जितने भी शब्द आज हम इसमें देखेंगे, पढ़ेंगे, जो आपके पाठ में दिए गए हैं, वो सब शब्दों का आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों का फॉर्मेशन उसी प्रकार से होगा, आ, ए और आहा। ठीक है, जैसे कि हमने देखा अध्यापिका, अध्यापिका यानी कि शिक्षिका, लेडी टीचर, तो एक शिक्षिका, दो शिक्षिकाएं और अनेक शिक्षिकाएं। नेक्स्ट वर्ड है आपका छात्रा। तो अब मैंने आपको एकदम सरल भाषा में और सिंपली आपको सिखाया कि जो भी आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है वो आ, ए और आहा के माध्यम से बनेगा। तो छात्रा तो किस प्रकार बनेगा? छात्रा, छात्रे, छात्राः, यानी कि स्टूडेंट, पर कैसी स्टूडेंट? गर्ल, क्योंकि बॉय स्टूडेंट अगर होगा तो छात्र होता, बट यहाँ पर हम आकारांत स्त्रीलिंग शब्द सीख रहे हैं, इसलिए गर्ल स्टूडेंट। तो छात्रा, छात्रे, छात्राः, यानी कि एक विद्यार्थिनी, दो विद्यार्थिनियां और अनेक विद्यार्थिनियां। फिर है कलिका, कलिका यानी जो फूल की छोटी सी कली होती है वो, उसे कलिका कहते हैं Sanskrit में। तो कलिका, कलिके, कलिकाहा, यानी कि एक फूल की कली, दो कलियां और अनेक कलियां। फिर माला, जो फूलों की माला होती है या तो किसी भी प्रकार की माला होती है, तो माला, माले, मालाहा, यानी कि एक माला, दो मालाएं, अनेक मालाएं। उसके बाद है लता।
तो लता, लते, लताहा, यानी कि एक ब्रांच, दो ब्रांचेस, अनेक ब्रांचेस। फिर मक्षिका, मक्षिका यानी कि मक्खी, तो मक्षिका, मक्षिके, मक्षिकाहा, यानी कि एक मक्खी, दो मक्खियां, अनेक मक्खियां। अब जैसा हमने लास्ट चैप्टर, लास्ट पार्ट में देखा था, यानी कि अकारांत पुल्लिंग में, कि आपको पाठ में वैसे ही बहुत सारे शब्द दिए थे जिसका एकवचन, द्विवचन और बहुवचन का फॉर्मेशन आपको पाठ में ही दिया था, बट कुछ अन्य उदाहरण भी थे जिसके रैंडम एग्जाम्पल्स थे। किसी का एक वचन दिया था तो द्विवचन और बहुवचन आपको बनाना था, किसी का द्विवचन दिया होता होता है तो एक वचन और बहुवचन आपको बनाना होता है, और किसी का अगर बहुवचन आपको पाठ में दिया है तो उसका एक वचन और द्विवचन आपको बनाना है। तो इस प्रकार जो हमने अभी आकारांत स्त्रीलिंग के जो गिवन एग्जाम्पल्स देखे, पढ़े, वो तो हमने पढ़े ही, और अन्य कुछ उदाहरण भी है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो नीचे वाले हैं वो उसके अन्य अतिरिक्त उदाहरण है, ठीक है, तो हम उसे भी पढ़ेंगे। जैसे कि नासिका दिया है, यानी कि एक वचन दिया है, तो नासिका यानी आकारांत स्त्रीलिंग ही है, शब्द है। नासिका यानी नाक, तो नासिका, नासिके, नासिकाहा, यानी कि एक नाक, दो नाक और अनेक नाक। फिर अजे, और देखा, देखो आप, इसका एक वचन क्या हो सकता है। अभी तक हमने आ, ए, आहा की पैटर्न देखी है आकारांत स्त्रीलिंग में, तो अजे आपको दिया है, that means अजा इसका एक वचन होगा। अजा यानी कि बकरी, तो अजा, अजे, अजाहा, एक बकरी, दो बकरियां, अनेक बकरियां। फिर शाखाहा ऐसा दिया है, that means बहुवचन दिया है, तो एक वचन और द्विवचन हमें बनाना है। क्या बनेगा? शाखा, शाखे, शाखाहा, यानी कि एक डाली, दो डालियां, अनेक डालियां। फिर मूषिका एक वचन दिया है तो द्विवचन और बहुवचन हमें बनाना है। मूषिका, मूषिके, मूषिकाहा। मूषिका यानी कि चूहिया, तो एक चूहिया, दो चूहियाएं, अनेक चूहियाएं। फिर च ट के दिया है, चटके यानी कि द्विवचन दिया है, तो एक वचन क्या होगा? चटका, और बहुवचन चटकाहा। चटका, चटके, चटकाहा, यानी कि एक चिड़िया, दो चिड़ियाएं, अनेक चिड़ियाएं।
फिर नौका हा बहुवचन दिया है तो एक वचन और द्विवचन हमें बनाना है। नौका, नौके, नौकाहा, यानी कि एक नाव, दो नाव, अनेक नाव। फिर सेविका, जो मेड होती है या तो सेवा करने वाली होती होती है वो। तो सेविका, सेविके, सेविकाहा, एक सेवा करने वाली, दो सेवा करने वालियाँ, अनेक सेवा करने वालियाँ। फिर शाखे, अगेन शाखा शब्द आया, एक बार बहुवचन दिया था, इस बार द्विवचन दिया है, तो एक वचन और बहुवचन क्या होगा? शाखा, शाखे, शाखाहा, यानी कि एक डाली, दो डालियाँ, अनेक डालियाँ। फिर अंबाहा बहुवचन दिया है, तो एक वचन और द्विवचन क्या बनेगा? अंबा, अंबे, अंबाहा, यानी कि एक माँ, दो माएँ, अनेक माएँ। तो इस प्रकार आपका जो चैप्टर टू का पार्ट टू जो सेगमेंट है वो इस प्रकार है, जो हमने इतने एग्जाम्पल्स पढ़े, ठीक है। क्योंकि वैसे तो चैप्टर बहुत बड़ा है, इसलिए हम उसको तीन भाग में डिवाइड करते हैं। एक भाग में, पहले भाग में हमने देखा अकारांत पुल्लिंग शब्द, उसके बाद आज के वीडियो में हमने देखा आकारांत स्त्रीलिंग शब्द। अकारांत पुल्लिंग का जो फॉर्मेशन, शब्द का फॉर्मेशन है वो अह, औ, आहा के पैटर्न से चलेगा। और ये जो आज का स्त्रीलिंग का सेगमेंट है वो आ, ए और आहा के माध्यम से चलेगा। <coughs> तो आप भी कुछ दस पुल्लिंग के एग्जाम्पल और दस स्त्रीलिंग के एग्जाम्पल शब्द लीजिए और उससे उसके एक वचन, द्विवचन और बहुवचन बनाने का प्रयत्न कीजिए। बहुत ही आसान और इजी है, सिर्फ आपको शब्द ढूँढने हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके मन में जो भी शब्द आए पहले उसका Sanskrit खोजने की प्रयत्न करना है, फिर उसका एक वचन, द्विवचन और बहुवचन बनाना है। मान लीजिए कि आपके मन में ये शब्द आया कि पाठशाला, तो पाठशाला क्या है? आकारांत और स्त्रीलिंग शब्द है, तो क्या बनेगा? पाठशाला, पाठशाले, पाठशाला। हाँ, मान लीजिए कि आपके मन में एक शब्द आया कक्षा, तो कक्षा भी आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है, तो कक्षा, कक्षे, कक्षाहा। तो इस प्रकार <clears throat> आप अलग अलग शब्द, दस दस शब्द, दस पुल्लिंग के और दस स्त्रीलिंग के शब्द ढूंढना है और उसके एक वचन, द्विवचन और बहुवचन बनाने हैं विथ मीनिंग। ठीक है? चलिए पांच पांच वर्ड्स तो मैं ही आपको देता हूँ और दस दस वर्ड्स आप खुद ढूंढिएगा। पहले पुल्लिंग के पांच वर्ड्स नोट कीजिए जिसका आपको एक वचन, द्विवचन और बहुवचन बनाना है। एक शब्द लिखिए हस्त, दूसरा पाद, तीसरा शुक, चौथा कपोत और पांचवा मयूर। ये पांच पुल्लिंग के शब्द है, इसके एक वचन, द्विवचन और बहुवचन आपको बनाने हैं। अब पांच स्त्रीलिंग के शब्द नोट डाउन कीजिए। एक लिखिए राधा, दूसरा सीता, तीसरा कक्षा, चौथा शिक्षिका, श शरबत वाला श, उसमें छोटी ई की मात्रा, अगेन छोटी ई की मात्रा और क्ष और का, शिक्षिका। कितने हो गए? राधा, सीता, शिक्षिका, फिर देविका और लास्ट निमिषा। ठीक है, तो इस प्रकार हमने पिछले वीडियो के माध्यम से और आज के वीडियो के माध्यम से आपके चैप्टर टू के पार्ट वन और Part 2 पढ़े। नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर टू का पार्ट थ्री पढ़ेंगे, जो कि होगा अकारांत नपुंसकलिंग शब्द। तब तक के लिए stay home, stay safe and keep yourself healthy.